Hello friends, welcome to Knowledge Shower. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DifferenceBetween PoliceCustody And JudicialCustody। पुलिस हिरासत और न्यायिक हिरासत में क्या अंतर है, इसके बारे में इस वीडियो में आपको विस्तार से बताया जाएगा। Hi, I am Shivam Pandey and जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत जाइए Knowledge Shower को सब्सक्राइब कीजिए ताकि रेगुलर अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं, हमने इस लॉकडाउन पीरियड में क्रैश कोर्स चालू कर दिए हैं D U L L B entrance exam के लिए, और ये क्रैश कोर्स केवल और केवल तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप हमारे ईयर लॉन्ग बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो डी यू एल एल बी और क्लैट के लिए हमने ऑनलाइन ईयर लॉन्ग बैचेस भी स्टार्ट कर दिए हैं। सो आप हमें इसके लिए भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारे ईयर लॉन्ग बैचेस का रिजल्ट हंड्रेड परसेंट रहता है। चलिए अब बिना किसी डिले के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो पुलिस कस्टडी और जुडिशियल कस्टडी में क्या डिफरेंस है? पहला डिफरेंस, पुलिस कस्टडी में police has the physical custody of the accused. Police custody में क्या होता है कि जो एक्यूज्ड होता है उसकी कस्टडी पुलिस के पास होती है। वहीं दूसरी ओर जुडिशियल कस्टडी में जो एक्यूज है उसकी कस्टडी मजिस्ट्रेट के पास होती है। पुलिस कस्टडी में एक्यूज्ड पुलिस स्टेशन के लॉकअप में भेजा जाता है, कंसर्न पुलिस स्टेशन के लॉकअप में एक्यूज्ड को भेजा जाता है in case of police custody. Whereas in case of judicial custody जो एक्यूज्ड है उसको जेल में भेजा जाता है। पुलिस कस्टडी की अगर हम बात करें तो कोई भी अगर पुलिस ऑफिसर किसी एक्यूज्ड को या सस्पेक्ट को गिरफ्तार करके आता है तो उसको विद इन 24 आवर मजिस्ट्रेट के आगे प्रस्तुत करना होता है। और मजिस्ट्रेट अगर पुलिस कस्टडी के लिए ऑर्डर देता है तो ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस कस्टडी में 15 दिन रखा जा सकता है। पुलिस कस्टडी, इसे आप रिमांड भी कह सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन के लिए होती है। वहीं जुडिशियल कस्टडी जो है 90 दिन के लिए की जाती है। 90 दिन ये है चार्जशीट फाइलिंग का, अ, पीरियड, लिमिटे-, लिमिटेशन पीरियड। सो 90 दिन के लिए ही जुडिशियल कस्टडी हो सकती है। Police officer arrest the suspect. Police custody में क्या होता है कि पुलिस ऑफिसर सस्पेक्ट को अरेस्ट करता है और अरेस्ट करने के बाद पुलिस स्टेशन के लॉकअप में बंद कर देता है। वहीं जुडिशियल कस्टडी में क्या होता है कि विद इन 24 आवर, जैसा मैंने आपको बताया, एक्यूज को लेकर आया जाता है मजिस्ट्रेट के आगे। उसके बाद मजिस्ट्रेट ऑर्डर करता है कि इसको जेल में भेजना है या पुलिस लॉकअप में भेजना है, पुलिस कस्टडी में भेजना है। So friends, that's all for today. I hope आपको बेसिक डिफरेंस समझ आया होगा पुलिस कस्टडी और जुडिशियल कस्टडी में। And the basic difference is, एक में वो पुलिस स्टेशन के लॉकअप में रहता है पुलिस कस्टडी में, और जुडिशियल कस्टडी में वो जेल में रहता है। So that's all for today. Thank you so much for watching. Please subscribe the channel, like कीजिए वीडियो, कमेंट कीजिए, शेयर ज़रूर करें और ऐसी और वीडियोस के लिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you so much.